नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल comicslife में। शुरू करते हैं सुरेंद्र मोहन पाठक जी द्वारा लिखा गया एक रोमांचक उपन्यास KATIL KAUN. जयंत निगम का office P Bilimoria and company LIC की छह मंजिला इमारत की दूसरी मंजिल पर था, जहां जब सुबह उसने कदम रखा था तो वो कंपनी का 22 साल पुराना मुलाजिम था और अब जब वो ऑफिस से बाहर कदम रख रहा था तो बेरोजगार था। मैनेजर ने उसे अपने ऑफिस में बुलाकर ये मनहूस खबर सुनाई थी कि मंदी का दौर चल रहा था, इसलिए मालिकान ने स्टाफ की छंटनी का फैसला किया था और छंटनी की पहली कैजुअल्टी जयंत निगम हुआ था। अब उसे अपना भविष्य अंधकार में दिखाई दे रहा था। उसकी नौकरी में पेंशन, प्रोविडेंट फंड, ग्रेजुएटी वगैरह का कोई प्रावधान नहीं था। उसे चालू महीने की और एक अतिरिक्त महीने की तनख्वाह का चेक थमाया गया था और बोल दिया गया था कि उसकी मुलाजमत खत्म थी, वो कल से नौकरी पर न आए। उसके पास कोई नाम लेवा अतिरिक्त जमा पूंजी नहीं थी, कोई जिक्र के काबिल बचत खाता नहीं था और उस पर अपने पांच बच्चों के भरण पोषण की जिम्मेदारी थी। वो उम्र में पचास साल का था और हैरान था कि क्या इस उम्र में तत्काल कोई नई नौकरी तलाश कर लेना उसके लिए मुमकिन होगा। उस उम्र में उसकी कनपट्टियों के पास के बाल सफ़ेद हो चुके थे और वो निगाह का चश्मा लगाता था। वैसे उसकी तंदुरुस्ती चाक चौबंद थी, लेकिन दुबले शरीर, चश्मे और कनपट्टियों के सफ़ेद बालों की वजह से अपनी उम्र से बड़ा लगता था। उसका ऑफिस अब भूतपूर्व भिवंडी में था और आवास कल्याण में था, जहां वो ट्रेन द्वारा आवाजाही करता था। कल्याण में जीजाबाई रोड पर एक दस मंजिला इमारत के टॉप फ्लोर पर उसका आवास था, जो कि पेंटहाउस अपार्टमेंट कहलाता था। वैसा बड़ा फ्लैट वो अपनी तनख्वाह में अफोर्ड नहीं कर सकता था। वस्तुतः वो फ्लैट उसके स्वर्गवासी पिता की मिल्कियत था, जिसे मरने से पहले वो अपने छोटे पुत्र जयंत निगम के नाम कर गए थे। उसका पिता अपनी जिंदगी में पैसे वाला आदमी था, लेकिन अपना सारा पैसा उन्होंने अपने बड़े पुत्र, जो कि छोटे से पंद्रह साल बड़ा था, सोमेश के नाम कर दिया था। क्यों कर दिया था? क्योंकि उम्र में इतना बड़ा भाई पिता समान होता था, जो कि छोटे की भरपूर देखभाल कर सकता था। कि वैसी नौबत ही ना आई। पिता की मृत्यु के दो महीने बाद ही वो जाकर रत्नागिरी रहने लगा था। वहां भी पिता की प्रॉपर्टी थी और बाजरिया वसीयत बाकी संपत्ति के साथ वो भी उसके नाम थी। छोटे पुत्र जयंत के नाम कुछ था तो कल्याण का पेंटहाउस अपार्टमेंट था, जो न होता तो बड़े परिवार के साथ उसकी रिहाइश भी उसके लिए प्रॉब्लम बनती। पिता ने उसे कुछ दिया था तो सिर के ऊपर एक छत दी थी। अपनी बाकी तमाम चल और अचल संपत्ति बड़े पुत्र सोमेश को सौंप दी, क्योंकि वो इतना पंद्रह साल बड़ा था, पिता समान था।
पिता समान बड़ा भाई उन पर एहसान की तरह साल में एक चक्कर कल्याण का लगाता था। उनको अपनी चंद दिनों की मेहमान नवाजी से कृतज्ञ करता था। हर किसी में नुक्स निकाल कर हर किसी को परेशान करता था और चल देता था। बड़े भाई की विजिट अब फिर ड्यू थी और उसकी खड़े पैर नौकरी छूट गई थी। ऐसी उम्र में नौकरी छूट गई थी जबकि उसका दोबारा हासिल होना सपना ही साबित होता। उसके जहन पर उसकी पत्नी रचना का हलकान चेहरा उभरा। कैसे वो उसे अपनी नौकरी छूट गई होने की नामुराद खबर सुना पाएगा? कैसे वो उसे यकीन दिला पाएगा कि नई नौकरी ढूंढ लेना कोई मुश्किल काम नहीं साबित होने वाला था? नई नौकरी का जल्दी कोई इंतजाम न हुआ तो 12 से 23 साल के पांच बच्चों के साथ कैसे गुजर होगी? जमा पूंजी तो उसके पास नाम मात्र को ही थी। ये हाल तब था जबकि पिता की वसीयत के सदके उसका बड़ा भाई सोमेश निगम फिल्दी रिच था। क्या खूब इंसाफ किया पिता ने। बड़े बेटे को अपनी सारी संपत्ति का मालिक बना दिया और छोटे के लिए एक नया पिता अपॉइंट कर दिया, जिसका काम छोटे भाई और उसके परिवार के सदके लेना था। बस एवरीथिंग is wrong जिसका तकिया कलाम था। बड़े भाई सोमेश निगम ने शादी नहीं की थी, उसका अपना कोई परिवार नहीं था, इसलिए अंत पंत तो तमाम दौलत उन्हीं को मिलती, लेकिन वो अंत पंत पता नहीं कब आता। तब उसके मन ने उससे एक सवाल किया, क्या वो माली इमदाद हासिल करने की गरज से अपने भाई के पास जा सकता था? जल्दी ही उसे नौकरी हासिल न होती तो वो नौबत आ सकती थी। तब क्या उसका भाई उसकी कोई मदद करता? नहीं, उसके दिल ने गवाही दी, बल्कि शर्मिंदा करता कि अपनी नालायकियों से वो उस हाल में पहुंचा था। कैसी विडंबना थी कि अपने पिता की जिस संपत्ति पर उसका बराबर का हक सहज स्वाभाविक तौर पर होना चाहिए था, वो सिर्फ और सिर्फ उसके भाई के कब्जे में थी। कानूनी तौर पर कब्जे में थी, इसलिए इस बाबत वो कुछ कर भी नहीं सकता था। उसके जहन पर अपनी पत्नी रचना का अक्स उभरा। जायदाद संबंधी उसके पिता के नादिर शाही फैसले से उससे ज़्यादा उसके पिता से रचना खफा थी। इस सिलसिले में वो अपने जेठ को भी जिम्मेदार ठहराती थी कि क्यों उसने जायदाद का वो एक तरफा बंटवारा कबूल किया था, क्यों उसने अपने छोटे भाई को उसका हक दिलाने की कोशिश नहीं की थी। मेरा बस चलता, गुस्से में वो कई बार कह चुकी थी, तो मैं जेठ जी को भी ससुर जी के पास भेज देती, वो एक कंटक करे तो हमारे वारे न्यारे हों। उसने फैसला किया कि फिलहाल वो रचना को अपनी छूट गई नौकरी की बाबत नहीं बताएगा। हमेशा की रूटीन की तरह वो रोज भिवंडी जाएगा और वहां किसी नई नौकरी की जुगाड़ की कोशिश करेगा। कुछ अरसा तो वो इस सिलसिले को बरकरार रखेगा, आगे देखी जाएगी। वो स्टेशन पहुंचा। प्लेटफॉर्म पर उसे अपना हम उम्र दोस्त विनोद शुक्ला मिल गया। तभी उनकी गाड़ी प्लेटफॉर्म पर आकर रुकी।
जयंत निगम सामने आए डिब्बे में सवार होने लगा तो शुक्ला ने उसे बांह पकड़ वापस खींच लिया। देशमुख बैठा है, वो बोला, अगले डिब्बे में चलो। दोनों अगले डिब्बे में जा सवार हुए। देशमुख बैठा था तो क्या? निगम सकपकाया सा बोला। है ना, शुक्ला बोला, धंधा चौपट है इसका, साल से फाइनेंशियल क्राइसिस से जूझ रहा है। जो वाकिफकार मिल जाए उससे उधार मांगने लग जाता है। कोई ही दोस्त वाकिफकार बचा होगा जिसको चूना नहीं लगा चुका, उससे दूर रहने में ही भलाई है। ओह, देशमुख जैसे ही हालत में पहुंचे मानके ने मालूम क्या किया था? क्या किया था? खुदकुशी कर ली थी, गैस के अवन में सिर देकर। दाता, मैं ऐसा नहीं कर सकता, उसने मन ही मन दृढ़ता से दोहराया। खुदकुशी बुजदिलों का काम है। मैं देशमुख की तरह हर ऐरे गहरे से उधार भी नहीं मांग सकता। जरूरत सब करा देती है। उसके दिल ने जिरह की। नहीं, फिर भी नहीं, उसने जिरह का जवाब दिया। भाई से मांगने से तो मुझे संकोच है, गैर से कैसे मांगूंगा? तन्हा आदमी मुसीबत के आगे कमजोर पड़ जाता है, शुक्ला कह रहा था। मानकी की फैमिली होती, बीवी बच्चे होते तो शायद खुदकुशी का वो ख्याल भी ना करता। ठीक, लेकिन फिर भी क्या पता लगता है, कोई दहशत, कोई जुनून सवार हो जाए तो क्या पता लगता है। मुरुड में ऐसी हालत में पहुंचे एक शख्स ने अपने साथ अपनी बीवी और दो बच्चों को भी मार डाला था। अरे नहीं, अभी दस दिन पहले की खबर है, अखबार में बड़ी सुर्खियों में छपी थी। छोड़ो ये बातें, मेरा दिल हिलता है। शुक्ला हंसा, फिर खामोश हो गया। जयंत निगम ने मोड़ काट कर जीजाबाई रोड पर कदम रखा। उसका सबसे छोटा बेटा अंकुर, जो बारह साल का था, सड़क पर अकेला फुटबॉल खेल रहा था। पिता को देखकर वो उसके करीब आया और बॉल को बगल में दबाए उसके साथ साथ चलने लगा। आगे नजारा है, वो धूर्त भाव से बोला। क्या बोला? निगम सकपकाया। सोनाली, जमूरे के साथ। जमूरा? नहीं समझते? कपिल कोठारी डैड, कपिल कोठारी, सोनाली का सब शहजादा। बहुत बढ़ बढ़ के बोल रहा है। छोकरा हंसा। तभी आगे सड़क पर किनारे खड़ी सोनाली की निगाह अपने पिता पर पड़ी। उसने बड़े उत्साहपूर्ण ढंग से अपने पिता की तरफ हाथ हिलाया। कितनी बड़ी हो गई थी, पिता ने मन ही मन सोचा, और कितनी खूबसूरत लगने लगी थी। बाईस की थी या तेईस की? नहीं, बाईस नहीं, तेईस की थी। वो करीब पहुंचा तो सोनाली बोली, हेलो डैड। निगम ने खामोशी से बेटे की हेलो कबूल की और फिर उसके करीब खड़े युवक की ओर देखा। युवक ने संजीदगी से निगम का अभिवादन किया। कैसे हो भाई? निगम बोला। ठीक, जवाब मिला। हम्म। वो अपनी बेटी की तरफ घूमा और अर्थपूर्ण भाव से बोला, अंकुर को घर लेके जा, माँ इंतजार करती होगी। सोनाली के चेहरे पर लाली दौड़ गई। तत्काल उसने अपने छोटे भाई का हाथ पकड़ा और आगे बढ़ चली। पीछे सड़क पर निगम और कपिल कोठारी खड़े रह गए।
और कैसा चल रहा है? निगम बोला। कपिल हौले से खांसा और फिर बोला, सोनाली ने आपको बताया होगा कि मैंने लॉ पास कर लिया है और डैडी ने अपनी लॉ फर्म में मुझे अपना जूनियर पार्टनर बना लिया है। ये तो बड़ी खुशी की बात है। कोठारी साहब की लॉ फर्म तो बहुत मकबूल है। एक नौजवान के लिए इससे बड़ा स्टार्ट ज़िंदगी में और क्या हो सकता है। मेरी बधाई। Thank you sir. Sir, मैं एक निहायत ज़रूरी बात आपसे करना चाहता था। निगम को पूरा अंदाज़ा था कि वो ज़रूरी बात क्या थी। लगता था उसने सोनाली को प्रपोज किया था और बदले में सोनाली की हामी हासिल कर भी ली थी। अब वो उसकी हामी का तलबगार था। बजाते खुद निगम को वो रिश्ता होता था तो उससे कोई ऐतराज नहीं था। कपिल कोठारी में वो तमाम गुण मौजूद थे जो वो अपने होने वाले दामाद में देखना चाहता था। ज़रूरी बातें सड़क पर नहीं होती, वो बोला। कल घर पर आना, फिर करना अपनी ज़रूरी बात, मैं सुनूंगा। Okay? Yes sir, now get along. युवक ने निगम का अभिवादन किया और लंबे डग भरता उससे परे चलने लगा। निगम एक क्षण ठिठका खड़ा रहा, फिर अपनी राह लगा। उनके आवास वाली इमारत के सामने सड़क पार एक उससे भी ऊंची इमारत थी, जिसके बारहवें माले पर दमयंती जाधव नाम की वृद्धा अवस्था की ओर अग्रसर एक महिला रहती थी, जिसके पास एक टेलीस्कोप था, जिसके माध्यम से वो बकौल उसके चांद सितारों की गर्दिश देखती थी। लेकिन ये बात सारे इलाके में स्थापित थी कि अक्सर वो टेलीस्कोप को पास पड़ोस में ताक झांक के लिए इस्तेमाल करती थी। उस घड़ी भी वो अपने टेलीस्कोप के साथ अपनी बालकनी में मौजूद थी। वो अपने फ्लैट पर पहुंचा। उसने कॉलबेल बजाई तो खुद रचना ने उसे दरवाजा खोला। पति पत्नी की निगाहें मिली। उस घड़ी निगम को बड़ी शिद्दत से यह एहसास हुआ कि वो अपनी पत्नी से कोई बात छुपाकर नहीं रख सकता था। इतनी अहम बात तो हरगिज भी नहीं कि उसकी नौकरी छूट गई थी। अगले रोज बुधवार था, जबकि सुबह रचना ने सोमेश निगम की मेल रिसीव की, जिसके माध्यम से बुजुर्गवार ने फैमिली को सूचित किया था कि वो उस रोज उनके यहाँ पहुंच रहे थे। साथ में ट्रेन का शेड्यूल था। रचना ने नोट किया कि उनकी वफादार हाउसकीपर शांता उत्सुक भाव से उसे देख रही थी। शांता कोई चालीस साल की हृष्ट-पुष्ट महिला थी, जो कि निगम परिवार का ही अंग बन गई हुई थी। जेठ जी की खबर है, कंप्यूटर पर से निगाह उठाते रचना ने बताया। गुजर गए? शांता आशापूर्ण स्वर में बोली। शांता, रचना ने उसे झिड़का, शर्म कर। तो आ रहे हैं आज? हाँ, पर उन्होंने तो अगले हफ्ते आना था। प्रोग्राम बदल गया, अब एक हफ्ता पहले आ रहे हैं। चलो कोई बात नहीं, मुसीबत जल्दी आती है तो जल्दी जाती है। शांता कब आ रहे हैं? दोपहर वाली गाड़ी से। कहाँ ठहराएंगे? घर में एक मेहमान पहले से है, कहाँ ठहराएंगे?
मेहमान जयंत निगम का चचेरा भाई माधव निगम था, जो कि आया ही रहता था। कोई कामकाज वो करता नहीं था। वैसे पूछे जाने पर खुद को लेखक बताता था और सबूत के तौर पर किसी सेकंड क्लास मैगजीन में छपी एक आध कहानी दिखा भी देता था। इसलिए एक तरह से अपने कज़न जयंत निगम पर ही आश्रित था। यहाँ तक कि जयंत को रुपए पैसे की थूक लगाते रहने से भी उसे कोई गुरेज नहीं था। मेहमान वाले कमरे में। मेहमान कहाँ जाएगा? अंकुर और अपूर्वा के कमरे में। और वो दोनों ऊपर। ऊपर? ऊपर वाला कमरा बतौर बेडरूम इस्तेमाल करने के लायक कहाँ है? बनाना सारा दिन पड़ा है। मेहमान ऐतराज नहीं करेगा? करेगा तो क्या करेगा, चला जाएगा तो मैं बोलूंगी पलाटली। नहीं, नहीं जाएगा। और फिर बच्चों का कमरा कोई खराब थोड़ी ही है। अभी आई बात समझ में? जहमत होगी तो सदा के मेहमान को नहीं होगी, मेरे बच्चों को होगी। किसी शाने ने कहा है कि मछली और मेहमान को तीन दिन से ज़्यादा घर में नहीं रखना चाहिए। निगम साहब को समझाना। मैं बोल भी दूंगी। बोलना। शांता हंसी, फिर संजीदा हुई। वो बीस साल से उस घर में मुलाजिम थी और सबकी मुंह लगी थी। वो जैन निगम को सच में ऐसा कुछ बोल देती तो कोई बड़ी बात ना होती। एकाएक शांता ने गर्दन ऊंची की और हवा में नाक फुलाकर कुछ सूंघने लगी। मेरी सब्जी! फिर आतंकित भाव से बोली, क्या हुआ सब्जी को? किचन में कढ़ाई चढ़ा के आई थी, लगता है जल रही है, मैं जाती हूँ। शांता, तेरी सब्जी मैं देखती हूँ, मैं किचन में जाती हूँ, तू जाके साहब को मेल की बाबत बता। ठीक है, बल्कि सबको बता। अच्छा। शांता ने मशीनी अंदाज से उस काम को अंजाम दिया। घर के मालिक ने उस खबर पर कोई प्रत्यक्ष प्रतिक्रिया जाहिर न की, लेकिन नंबर दो, उन्नीस वर्षीय बेटी अंकिता ने साफ साफ यूं जाहिर किया जैसे कोई बुरी खबर सुनी हो। मंझले बेटे उम्र सत्रह वर्ष तुषार ने भी साफ मुंह बिचकाया। बाकी अपूर्वा उम्र चौदह वर्ष और अंकुर इन मामलों में अभी छोटे थे। आखिर में वो सदा के मेहमान माधव निगम के कमरे में पहुंची, जो कि जगत अंकल था। पिछले दो हफ्तों से वो वहां डटा हुआ था और अभी पता नहीं कब तक टिकने वाला था। माधव जयंत से चार साल बड़ा था और अवगुणों की खान था। काहिल, कामचोर, अलगर्ज, लापरवाह, बेवड़ा। शांता ने उसे तब भी बेड में पाया। वो जानबूझकर जोर से खांसी तो उसने आंखें खोली, सामने देखा और उठकर बैठा। आंखें मिचमिचाते यूं उसने शांता को देखा जैसे उसे पहचानने की कोशिश कर रहा हो। बंद कमरे में सिगरेट और शराब की गंध बसी हुई थी। फर्श पर जगह जगह माचिस की जली हुई तिलियां और सिगरेट के टोटे पड़े दिखाई दे रहे थे। उसी कमरे में आकर नए मेहमान ने ठहरना था। शांता ने वितृष्णापूर्ण भाव से सोचा। उस कमरे की हालत सुधारने का एक बड़ा काम अब उसके सामने खड़ा था। शांता ने आगे बढ़कर खिड़की पर से पर्दा हटाया और खिड़की के दोनों पल्ले खोल दिए। धूप भीतर आने लगी। कितना टाइम हुआ? खुद सोचो। शांता नाक चढ़ाती बोली, सूरज सिर पर चढ़ा है।
चाय तो लेकर आई होती। मैं नाश्ता लाती हूँ, तुम उठो तो सही। आई कैसे? कोई खास बात? हाँ। क्या? शांता ने बताया। आज आ रहे हैं बिग ब्रदर? माधव हैरानी से बोला। उन्होंने तो अगले बुधवार आना था। प्रोग्राम बदल गया, अब एक हफ्ता पहले आ रहे हैं। ओह, कब तक ठहरेंगे? एक हफ्ता, हमेशा की तरह। क्यों आते हैं? यहाँ हर किसी को नापसंद करते हैं, खास तौर से बच्चों को। फिर क्यों आते हैं? अपना वैभव दिखाने, अपनी शानो शौकत की नुमाइश करने और हर किसी में नुक्स निकालने। शांता हिम्मत करके बोली, एवरीथिंग is wrong का फतवा देने। ठीक बोला, हर किसी में नुक्स निकाल कर ही बिग ब्रदर को तसल्ली होती है। जहाँ कुछ पसंद नहीं वहाँ आते क्यों हैं? इसीलिए यहाँ क्यों बर्दाश्त किया जाता है बिग ब्रदर को? ये भी कोई पूछने की बात है। एक दौलतमंद शख्स को जिसका आगे पीछे अपना कोई ना हो, हर कोई बर्दाश्त करता है, खास तौर से विपन्न, साधनहीन करीबी रिश्तेदार, जो कि जयंत जी और उनका परिवार हैं। बिग ब्रदर दौलतमंद न होते तो क्या कोई उन्हें बर्दाश्त करता? ठीक बोला शांता, मिजाज दिखाना, बेजा मिजाज दिखाना दौलतमंद लोगों का ही शगल है। एक बात बताइए, आप तो जानते होंगे, बिग ब्रदर शुरू से ही ऐसे हैं या बुढ़ापे में पहुंचकर हो गए? बुढ़ापे में पहुंचकर हुए। रही सही कसर विरसे ने पूरी कर दी। दौलत मिली तो अहंकार आ गया, हर किसी को तुच्छता से देखने लगे। फिर तन्हा जिंदगी ने भी अपना रंग दिखाया, गृहस्थ न बन सके, इसलिए और होस्टाइल हो गए। अब बिग ब्रदर की दुनिया उनके पेड कंपेनियन नितिन सिक्का में ही सीमित है, जो कि पिछले 18 सालों से उनके साथ है। पेड कंपेनियन बोले तो भाई, नितिन सिक्का बिग ब्रदर का मुलाजिम है। बिग ब्रदर से महीना तनख्वाह पाता है और मुलाजमत में उसका काम है मालिक को कंपनी देना, जो कि वो बाखूबी करता है। क्या बाखूबी करता है? शांता ने नाक चढ़ाया। सलाम बिग ब्रदर को नहीं, उस मोटी तनख्वाह को है जो उसे बकायदा मिलती है। कुछ भी कहो शांता, नितिन सिक्का की बिग ब्रदर के लिए निष्ठा बेमिसाल है। हम्म, माधव हंसा। वो पक्का परजीवी था। मुंबई में उसका अपना फ्लैट था, लेकिन वो वहाँ से अक्सर गायब मिलता था, क्योंकि वहाँ उसकी देनदारी ऐसी थी कि वो वहाँ से कहीं खिसका रहने में ही अपनी गति मानता था। वो सबका कर्जाई था, फिर भी कहा यह जाता था कि पैसा उसके पास बराबर था, लेकिन वो उसकी किसी को हवा नहीं लगने देना चाहता था। दूसरों के आसरे गुलछर्रे उड़ाना उसकी पक्की आदत बन गई हुई थी। अपनी उसी आदत के तहत वो अक्सर अपनी कज़न जयंत निगम का मेहमान बना रहता था, जहाँ की उसकी फ्री बोर्डिंग एंड लॉन्जिंग की गारंटी थी। पल्ले पैसा होने के बावजूद सबसे उधार मांगना उसका लाइफस्टाइल था। अब उसकी प्रोफेशनल बोरोवर वाली छवि स्थापित हो चुकी थी, इसलिए वो उस घर के टुकड़े ही नहीं तोड़ता था। गाहे बगाहे जयंत से नगद रकम भी उधार मांगता रहता था।
ऐसे वक्त पर हमेशा वो अपनी ज़रूरतों का ऐसा दयनीय खाका खींचता था कि जयंत पसीज जाता था और वो जो मांगता था उसे दे देता था। ये जानते पूछते दे देता था कि कोई भी मांगी रकम लौटाने वाली नहीं थी। तुमको ये कमरा खाली करना होगा, शांता बोली। बिग ब्रदर के लिए? हाँ, तो ये पक्की खबर है कि वो आज ही आ रहे हैं, अगले बुधवार नहीं, आज ही आ रहे हैं। उन्होंने खुद मेल से खबर भेजी है। फिर तो ये कमरा वैसे ही खाली है। अगर बिग ब्रदर आ रहे हैं तो बंदा जा रहा है। क्या? हम दोनों एक ही छत के नीचे नहीं रह सकते। तुम बिग ब्रदर सोमेश निगम को नापसंद करते हो? नापसंद? अरे मैं नफरत करता हूँ उससे। उस शख्स के ख्याल से मुझे वहशत होती है। रिश्तेदार है इसलिए बिग ब्रदर बोलता हूँ, रिश्तेदार ना होता तो बोलता खुंदकी बुढ़ा। देवा रे, दिल से बोला मैं, मैं दिल का बहुत सच्चा हूँ। बिग ब्रदर एक बजे यहाँ होंगे, मैं पौने एक बजे यहाँ से बाहर होऊंगा। उस काम के लिए भी बिस्तर तो छोड़ना पड़ेगा या नहीं? जयंत ऑफिस चला गया? नहीं, आज वो घर में ही है। ये अच्छी खबर है, मेरे को उससे ज़रूरी बात करनी है। मेरे को मालूम क्या ज़रूरी बात करनी है। तेरे को मालूम है शांता? हाँ, क्या मालूम है? तुम साहब से फिर उधारी मांगोगे तो क्या नया काम करूँगा? अभी करोगे तो नया काम ही करोगे। मतलब साहब की नौकरी छूट गई है। क्या? सच्ची बोल रही है मैं। मैंने साहब को खुद रचना मैडम को ऐसा बोलते सुना। जयंत इस उम्र में बेरोजगार, ऊपर से पांच बच्चों की जिम्मेदारी कैसे बीतेगी? बिग ब्रदर आ रहे हैं ना, क्या पता वो कुछ हेल्प करें। वो खुद? साहब के बोलने पर जयंत बिग ब्रदर से माली इमदाद मांगेगा? हो सकता है। जब ज़रूरत सिर पर आन पड़ती है तो कुछ भी करना पड़ता है और नाकामी का मुंह देखना पड़ता है। जयंत बिग ब्रदर से कोई उम्मीद करेगा तो ये रेत में से पानी निकालने वाला काम होगा। अरे जब मैं मैं ये काम न कर सका तो जयंत के किए होगा? उधार मांगने का मेरे को इतना तजुर्बा है, जयंत को कहाँ है? जब मैं बिग ब्रदर को न पिघला सका तो वो क्या कुछ कर पाएगा? तुम में और साहब में फ़र्क है। साहब बिग ब्रदर के सगे भाई हैं, जो कि तुम नहीं हो। फिर साहब गृहस्थ हैं, जिम्मेदार हैं, उनके सिर पर परिवार के भरण पोषण का बोझ है। साहब पैसे का कोई बेजा इस्तेमाल नहीं कर सकते, जबकि तुमने माफ़ी के साथ बोलती मैं करना ही बेजा इस्तेमाल होता है। माधव हकबकाया सा उसका मुंह देखने लगा। शांता फिर बोला, है तू हाउसकीपर, लेकिन बोलती मालकिन की तरह है। मैं मालिक की वफादार हूँ, फैमिली की तरह हूँ, बस। तभी बढ़ बढ़ के बोलती है। मैं कुछ गलत बोल गई तो माफ़ी मांगती हूँ। नहीं नहीं, माफ़ी की कोई बात नहीं, लेकिन एक बात बोलता हूँ। कौन सी बात? तेरा साहब बिग ब्रदर से एक खोटा सिक्का नहीं हासिल कर पाएगा।
आम हालत में ये बात सच है, आम लोगों में ये बात सच है, लेकिन साहब बिग ब्रदर के इकलौते छोटे भाई हैं, इसलिए तुम्हारी सोच साहब पर लागू नहीं। खून के रिश्ते को नहीं झुटलाया जा सकता। तुम कुछ भी कहो, लेकिन होगा वही जो मैं बोला। देवा, अमीर गरीब क्यों बनाए? फिलोसफाना बात है। एक बाप ने ये अंधेर क्यों किया कि एक बेटे को अपना सब कुछ सौंप दिया और दूसरे को कुछ भी न दिया? लंबी कहानी है। तुम कुछ जानते हो तो बताओ, मैं सुनना चाहती हूँ। तो सुन, तेरे साहब के पिता का नाम शिव प्रसाद निगम था। बुजुर्गवार ने दो बार शादी की थी। पहली शादी से उनका एक बेटा सोमेश था और फिर दूसरी शादी से उनका एक बेटा तेरा साहब जयंत था। बुजुर्गवार दिल के मरीज थे। जब दिल ने आखिर उनका साथ छोड़ा था तब जयंत 25 साल का था और बिग ब्रदर सोमेश तब 40 साल के थे। दोनों भाइयों में तब बड़ा अच्छा प्रेम भाव था। सोमेश जयंत का पिता समान ख्याल रखता था। बुजुर्गवार शिव प्रसाद निगम इस बात से वाकिफ थे, इसलिए उन्होंने ये सोचकर अपनी तमाम चल और अचल संपत्ति का वारिस सोमेश को बना दिया कि भविष्य में भी वो अपने छोटे भाई का पिता समान ख्याल रखेगा। वो ये जुबानी हिदायत करके मरे थे कि विरसे का आधा पैसा जयंत का था, लेकिन उसकी हिफाजत देखभाल सोमेश ने करनी थी। ये फैसला करना सिर्फ और सिर्फ सोमेश के जिम्मे छोड़ा गया था कि वो जयंत को कब क्या देता था। सोमेश को ये भी अधिकार था कि अगर वो पैसे का बेजा इस्तेमाल होता देखे तो आइंदा पेमेंट्स पर रोक लगा दे। तुमने वसीयत पढ़ी थी? नहीं, लेकिन तब ये प्रावधान था, ये नियम, ये शर्तें सर्वविदित थी। मतलब क्या हुआ? ये हुआ ना कि कानूनी तौर पर न सही, इखलाकी तौर पर साहब आधी संपत्ति के मालिक थे। हाँ, लेकिन इस फानी दुनिया में अखलाक की कौन सुनता है? बात वही सुनने मानने लायक मानी जाती है जो स्याह सफ़ेद में दर्ज हो। इस लिहाज से सब कुछ बिग ब्रदर का ही बनता था, उसी का था। ओह, शुरुआत में बिग ब्रदर ने जयंत के साथ ठीक व्यवहार किया था। वो जयंत को थोड़ा बहुत पैसा सरकाता रहता था और अपनी जुबानी मानता था कि अंत पंत आधा हिस्सा जयंत का था। लेकिन वो अंत पंत वाली घड़ी आने से पहले जयंत को रचना मिल गई और वो उसके प्यार में गिरफ्तार हो गया। वो प्यार बिग ब्रदर को एक आंख न सुहाया। उस बात को लेकर वो साफ साफ जयंत के खिलाफ हो गया। रचना पर तो उसका जोर चलता नहीं था, लेकिन जयंत पर वो बाकायदा आग बबूला होकर दिखाता था। बिग ब्रदर का तब ऐसा मिजाज था कि रचना की जगह कोई और लड़की भी होती तो भी वो उतना ही भड़कता। उसे लगता था कि अपने लव अफेयर की वजह से जयंत उसकी पकड़ से, उसके कंट्रोल से दूर होता जा रहा था। उसे ये मंजूर नहीं था कि कोई दूसरा शख्स जयंत पर अपना अधिकार जमाने लगता। बिग ब्रदर हमेशा जयंत की दुनिया को अपने पर ही केंद्रित देखना चाहता था। जयंत की जिंदगी में रचना आ गई तो वो इक्वेशन झुटला गई और इस बात ने बिग ब्रदर को बुरी तरह भड़का दिया। तब उसने पिता की संपत्ति को अपना तुरुप का पत्ता बना लिया।
उसने ये नादिर शाही फरमान जारी कर दिया कि अगर जयंत ने उसकी मर्जी के खिलाफ शादी करने की ज़रूरत की तो आइंदा उसे बिग ब्रदर से एक काला पैसा भी हासिल नहीं होगा। इश्क में डूबे जयंत ने फरमान की परवाह न की और रचना से शादी कर ली। तब से आज का दिन है। बिग ब्रदर से उसे कैसे भी कोई इमदाद हासिल नहीं हुई। जयंत को बस नौकरी का आसरा था, वो भी तो कहती है कि छूट गई। ये हैरानी की बात नहीं कि सद्भाव फिर भी बरकरार है, तभी तो बिग ब्रदर का हर साल यहाँ फेरा लगता है। इसमें सद्भाव का दखल कम है, बिग ब्रदर के नादिर शाही मिजाज का दखल ज़्यादा है। ये बिग ब्रदर की आदत में शुमार है कि उसने जो काम करना है करके रहना है। हर साल जयंत को मेहमान नवाजी का एक मौका देना है तो दे के रहना है। उसने आकर इस हाउस होल्ड में पांव पसार के रहना है, भले ही ये बात किसी को पसंद ना आए। ये तो सरासर जाती है। है तो है, जयंत में तो इतनी हिम्मत है नहीं कि वो मुंह फाड़ कर बिग ब्रदर को कह सके कि वो यहाँ ना आया करें। जयंत की जगह मैं होता तो मैं तो ऐसे खुदगर्ज नादिर शाह बिग ब्रदर को गोली मार देता। अरे कितनी ही समस्याएं हैं जो इस एक काम से हल हो सकती हैं। बिग ब्रदर दूसरी दुनिया का मुसाफिर बन जाए तो उस तमाम संपत्ति का मालिक जयंत होगा जिस पर कि बिग ब्रदर कब्जा जमाए बैठा है। फिर मेरा भी काम आसान होगा। तुम्हारा काम? अरे भाई, पैसे वाले को थूक लगाना आसान होता है कि नहीं होता? जयंत पैसे वाला बन जाएगा तो क्या परवाह करेगा कि उसके कज़न ने कभी कभार उससे चार पैसे झटक लिए। ओह, ऐसा कुछ हो जाए तो बाकी जिंदगी कितनी मज़ेदार कटे। कज़न माधव निगम की। बिग ब्रदर ना रहे तो यह पक्की है कि फिर तमाम संपत्ति के मालिक साहब होंगे। और कहाँ जाएगी संपत्ति? मेरे और जयंत के अलावा इस दुनिया में बिग ब्रदर का कोई होता सोता नहीं है। जहाँ तक मेरा सवाल है तो मेरी तो बिग ब्रदर अपनी संपत्ति पर परछाई भी नहीं पड़ने देगा। बाकी कौन बचा? धर्म कारज? उन बातों पर बिग ब्रदर का कोई विश्वास नहीं। आज तक उसने कभी किसी धार्मिक संस्थान को चंदा नहीं दिया। चैरिटी पर उसकी कोई आस्था नहीं। अंत पंत तमाम संपत्ति जयंत के ही पल्ले पड़ती है, भले ही बिग ब्रदर आज मरे या कल या परसों। सुना है बिग ब्रदर अभी सिर्फ पैंसठ साल के हैं। ठीक सुना है, पर मौत आती पता लगती है। वो कहते नहीं हैं कि सामान सौ बरस का, पल की खबर नहीं। ठीक, फिर मौत बुलाई भी तो जाती है। बोले तो खुद मेरा ही दिल करता है मैं बिग ब्रदर को गोली मार दूं। बंडल मारता है तुम। सच बोलता है मैं। नतीजा क्या होगा मालूम? नतीजे ने ही तो रोका हुआ है, वरना कब का ये काम करना चुका होता। मस्करी मारता है तुम। अभी कमरा खाली करने का सोचो, फिर मेरे को क्लीन भी करना है। दस मिनट पहले चाय पीने दे, लाती हूँ। हाउसकीपर चली गई।
पौने दो बजे सोमेश निगम की आमद अपने छोटे भाई के आवास पर हुई, अपने हमेशा के कंपेनियन नितिन सिक्का और दो सूटकेसों के साथ। नितिन सिक्का पैंतालीस के आसपास का दुबला पतला खुश मिजाज आदमी था, जो कि पिछले 18 साल से सोमेश का कहने को कंपेनियन था, लेकिन असल में उसका पीर बावर्ची भिश्ती खर सब कुछ था। सोमेश उसे अपना पेड कंपेनियन बताता था, लेकिन नितिन सिक्का को खुद अपने बारे में बताना होता था तो वो खुद को बॉस का सेक्रेटरी बताता था। सोमेश निगम अपनी उम्र के लिहाज से बहुत चाक चौबंद तंदुरुस्ती वाला था। मिजाज उसका ऐसा था कि त्योरी अमूमन हमेशा चढ़ी रहती थी। किसी को सहज स्वाभाविक ढंग से भी देखता था तो घूरता जान पड़ता था। अपने होठ यूं भींच कर रखने का आदी था कि वो नाक के नीचे खींची लकीर जान पड़ते थे। पोशाक के नाम पर वो सफ़ेद कमीज काली पतलून के साथ वैसी ब्राउन बास्केट पहने था जैसी का कि उन दिनों बहुत रिवाज था। उसके विपरीत कंपेनियन सूट और टाई में सुसज्जित था। बिग ब्रदर सोमेश निगम ने हॉल में कदम रखा और बारी बारी वहां मौजूद सब पर अपनी असहिष्णुतापूर्ण निगाह डाली। लगता है, फिर शुष्क स्वर में बोला, मेरी आमद पर किसी को खुशी नहीं हुई। ऐसी कोई बात नहीं, रचना जल्दी से सादर बोली। तो हर किसी की जुबान पर ताला क्यों पड़ा है? एक दूसरे में गड़बड़ कई नमस्ते एक साथ हॉल में गूंजी। मुझे स्टेशन पर कोई लेने नहीं आया, बिग ब्रदर ने नई शिकायत पेश की। जयंत गए हैं, लगता है स्टेशन पर आपसे भेंट न हो पाई। कल्याण स्टेशन पर तो गिनती की सवारियां उतरी थी। वो आपको मुंबई सेंट्रल स्टेशन पर लेने गए थे। वहां तो मुसाफिरों की काफ़ी रेल पेल थी, तभी आपसे मेल न हो पाया। अब कहाँ है जयंत? अभी लौटे नहीं। हम्म, आप कैसे हैं जेठ जी? पूछना याद आ गया? रचना खामोश रही। उसने बेचैनी से पहलू बदला। ये साड़ी नई जान पड़ती है। जी हाँ, रचना संकोचपूर्ण स्वर में बोली। लगता है कपड़ों पर खुला खर्चा करती हो। ऐसी कोई बात नहीं। तुषार नहीं दिखाई दे रहा। वो वो बाहर गया है मोटरसाइकिल दौड़ाने। रास्ते में मुझे उसकी एक झलक मिली थी। उसके पास मोटरसाइकिल है? जी हाँ, हाल ही मिली। तो फिर वो वही था। बहुत तेज चलाता है, रफ्तार जानलेवा होती है। मालूम? मालूम, मैं बोलूँगी उसको। तो जयंत मेरी को रिसीव करने मुंबई गया? जी हाँ। क्यों, आज नौकरी पर नहीं जाना था? नहीं जाना था। वजह? रचना खामोश रही। ये तो ना होगी कि मेरी को रिसीव करने मुंबई जाना था। ये नहीं थी, रचना कठिन भाव से बोली। लेकिन जाना तो था ना? हम्म। तभी तुषार ने भीतर कदम रखा। नमस्ते अंकल, वो अदब से बोला। सड़क पर तो सर से बगल से गुजर गया, तब पहचाना नहीं, अब नमस्ते।
सॉरी अंकल, मैंने आपको नहीं देखा था, क्योंकि रॉकेट की तरह मोटरसाइकिल उड़ा रहा था, जबकि अभी बालिग भी नहीं है, ड्राइविंग लाइसेंस हासिल करने की उम्र का भी नहीं है। तेरे को तो मोटरसाइकिल चलानी भी नहीं चाहिए। अंकल, मेरी उम्र में सब चलाते हैं। कितनी उम्र हो गई? सत्रह। अठारह तक सब्र करना ना सिखाया माँ बाप ने, इतनी जल्दी मोटरसाइकिल ले दी। ये गैर जिम्मेदाराना हरकत ही नहीं, फिजूल खर्ची भी है। अंकल, सेकंड हैंड ली। सेकंड हैंड क्या फ्री में आती है? अब मैं क्या बोलूं? बोल नहीं, कुछ कर। क्या? जा, हाथ धो के आ। खुद को नहीं दिखाई देता कि कितने गंदे हैं। लगता है इंजन ऑयल लगा है। मैं जा ही रहा था, आपको देखकर नमस्ते करने रुक गया था। हो गई नमस्ते, जा अब। अपनी भुनभुनाहट छिपाता तुषार भीतर को चल दिया। मुझे शोर बर्दाश्त नहीं, पीछे सोमेश बोला, खास तौर से सफर के बाद। रचना ने जल्दी से जाकर टीवी बंद किया। अभी पहला दिन था, बल्कि पहले चंद मिनट थे, जबकि टोका टाकी असंतोष प्रदर्शन का वो सिलसिला पूरा हफ्ता चलना था। सब्र सब्र, आपने रेस्ट करना होगा, रचना अदब से बोली। आपका रूम तैयार है। Thank you, Somesh बोला, लेकिन अभी थोड़ा अरसा मैं यहीं ठीक हूँ। जैसी आपकी मर्जी, आइए ड्राइंग रूम में आ जाइए। सोमेश ने सहमति से सिर हिलाया। किसी ने फिर बोला, ध्यान नहीं दिया जान पड़ता कि मेरे साथ कोई दूसरा भी है। है ना? रचना बोली। Hello Nitin. Hello ma'am, Nitin Sikka सहज भाव से बोला। अभी तुम किचन में शांता के पास चले जाओ। सोमेश अपने कंपेनियन से संबोधित हुआ। वो कोई चाय वाय बना देगी। खाना? रचना बोली। स्टेशन पर खा लिया था, तभी तो यहाँ पहुँचने में देर हो गई। ड्राइंग रूम में बिग ब्रदर एक सोफे पर पसर गया तो रचना बोली, मैं आपका सामान आपके कमरे में पहुँचा कर आती हूँ। ये तुम्हारा काम है? सोमेश ने नाक चढ़ाया। हाउसकीपर को बोलो। उस काम के लिए शांता को तलब किया गया तो एक सूटकेस उठाकर नितिन सिक्का भी उसके साथ हो लिया। सामान के साथ शांता उसे उस कमरे में लाई जो माधव निगम से खाली करवाया गया था और जिसे शांता ने बड़ी मेहनत से साफ किया था और सजाया था। यहाँ अजीब सी मुश्क है। सिक्का ने नाक चढ़ाई, जले हुए तंबाकू की, अल्कोहल की। मैं मैं खिड़की खोल देती हूँ। हाँ, थोड़ी देर के लिए पंखा भी चला दो। ये मुश्क सर ने नोट की तो आसमान सिर पर उठा लेंगे। शांता ने दोनों काम किए। पीछे ड्राइंग रूम में बिग ब्रदर की तीखी निगाह वहां की एक एक चीज का मुआयना कर रही थी। वहां की कोई छोटी सी छोटी डिटेल भी उसकी निगाह से छुप नहीं रही थी। वो चाहता था कि कोई फिजूल खर्ची की मिसाल उसे वहां दिखाई देती और वो उसे मुद्दा बनाता। उसकी इच्छा पूरी न हुई। इतने फूल? फिर भी वो बोले बिना न रहा। एक गुलदस्ता बनाने के लिए इतने फूल, वो भी आधे गुलाब। एक गुलाब कम से कम पच्चीस रुपए का आता है। हमारे अपने गार्डन के हैं, रचना विनयशील स्वर में बोली। ऊपर रूफ गार्डन पर फूलों की क्यारियां हैं।
हम्म, तुमने बताया नहीं कि जयंत आज ऑफिस क्यों नहीं गया? रचना ने बोलने को मुंह खोला, फिर होठ भींच लिए। अरे कुछ कह भी चुको, क्यों खामोश सस्पेंस फैला रही हो? वो वो उनकी नौकरी छूट गई है। ओह! सोमेश की ओह ऐसी थी जैसे वो खबर सुनकर उसे संतुष्टि प्राप्त हुई हो। कुछ क्षण खामोशी रही। क्या किया था? फिर सोमेश ने उत्सुक भाव से पूछा। उन्होंने कुछ नहीं किया था, फर्म में छटनी हुई थी जिसमें वो भी आ गए थे। हम्म, मंदी के दिन तो हैं आजकल, उसी वजह से उनकी बाईस साल की नौकरी गई। लेकिन छटनी में जयंती क्यों आया? जरूर उसमें उसके काम में कोई कमी होगी। काम के आदमी को तो कोई नहीं निकालता। इससे तो जाहिर होता है कि इतने सालों में भी जयंत फर्म में अपना कोई मुकाम नहीं बना पाया था। फर्म बंद हो गई होती तो मैं मानता जयंत की कोई गलती नहीं थी, लेकिन छटनी में गया तो यकीनन उसमें कोई कमी थी। वो अपना काम पूरी लगन और ईमानदारी से करते थे। तुम्हें क्या मालूम? तभी तो वहां बाईस साल कर पाए। पता नहीं कैसे कर पाया, आखिर तो नकारा ही साबित हुआ। देखो तो इस उम्र में नौकरी चली गई। ऐसे शख्स को लोग क्या कहेंगे? मेरे ख्याल से तो नालायक ही कहेंगे। वो पूरी मेहनत और ईमानदारी से ठीक ठीक, यानी एक लंबा अरसा नालायकी छुपी रही। जेठ जी, रचना का स्वर तनिक तीखा हुआ। ये बात अहम नहीं कि लोग क्या कहते हैं, अहम बात ये है कि घर वाले क्या कहते हैं। ठीक, अब क्या करेगा वो? आनन फानन तो कोई नई नौकरी मिलने वाली नहीं, खास तौर से उसकी उम्र में। पचास का हो गया है ना? जी हाँ। जब पढ़े लिखे जहीन नौजवान नौकरी के लिए भटक रहे हों तो पचास साल के आदमी को कौन चांस देगा? रचना खामोश रही। कोई बचत वगैरह तो की होगी? खास नहीं, रचना बोली, गुंजाइश ही नहीं थी। नीयत हो तो गुंजाइश निकल आती है, फिजूल खर्ची पर जो हो तो। हमने कभी कोई फिजूल खर्ची नहीं की। नाबालिग लड़का मोटरसाइकिल चलाता है, तुम्हें मेहमान को रिसीव करने के लिए नई साड़ी चाहिए। टीवी भी बड़ा है, नया जान पड़ता है, पुराना है, मेरे को तो नया जान पड़ता है। फिर टीवी है, मोतियों का हार तो नहीं। करारे खर्चे वाला रहन सहन है तुम्हारा, बचत कहाँ से हो? जरूरी खर्चे तो करने पड़ते हैं। ये फैसला कौन करता है कि कौन सा खर्चा जरूरी है, कौन सा गैर जरूरी है? तुम ही करती होंगी। औरतों का ही अय्याशी पर जोर होता है। जेठ जी, यहाँ अय्याशी की कोई गुंजाइश नहीं और मैं वैसी औरत नहीं। बात बचत की हो रही थी। मैंने जयंत से कम कमाई वाले परिवारों को बुरे वक्त के लिए बचत करते देखा है। अब मैं क्या कहूँ? यही कहो कि आगे कैसे बीतेगी। हम सोच रहे थे।
क्या उम्मीद कर रहे थे कि आप, क्या मैं, क्या उम्मीदें हैं तुम्हें मेरे से? आपके पास इतना कुछ है, उस कुछ में से कुछ जयंत को हासिल हो जाए तो ये आपके घड़े से बूंद निकलने जैसा होगा। तो तुम्हारी मेरे घड़े पर निगाह है। मेरा ये मतलब नहीं था। मैं जानता हूँ, समझता हूँ तुम्हारा मतलब। सारी जिंदगी मेरे खिलाफ रही, मुझे तिरस्कार की निगाह से देखती रही। अब दुश्वारी की घड़ी आई तो मैं याद आ गया, मेरा घड़ा याद आ गया। मुझे पहले दिन से मालूम था कि तुम्हारे से शादी जयंत के लिए खुशहाली नहीं लाने वाली थी। तुम लोग जिंदगी में कामयाबी का कोई मयार खड़ा नहीं कर पाने वाले थे, लेकिन मेरी किसी ने न सुनी, मेरी वार्निंग की तरफ किसी ने तवज्जो न दी। तुम हमेशा इस खुशफहमी से मुब्तला रही थी कि तुम्हें मेरी दौलत से कुछ लेना देना नहीं था, लेकिन तकदीर ने एक तमाचा लगाया तो ख्यालात तब्दील हो गए, इस हद तक कि अब तुम्हें मेरे घड़े में से बूंद चाहिए। सच पूछो तो मुझे इसी दिन का इंतज़ार था और मुझे मालूम था कि ये दिन आके रहना था। आप हमारी दुश्वारी का मजाक उड़ा रहे हैं? नहीं, बिल्कुल नहीं जेठ जी, हम माली इमदाद के तालिब अपने लिए नहीं हैं। मैं और जयंत जैसे तैसे काट सकते हैं। हमारी फिक्र हमारे पांच बच्चे हैं, जिनके भविष्य की खातिर हमें याचक बनने की हद तक नीचे गिरना पड़ रहा है। पांच बच्चे जब उनको ठीक से पाल नहीं सकती थी तो क्यों पैदा कर लिए इतने? आप हद से गुजर रहे हैं और तुम गुजर चुकी हो। पांच बच्चे, दाता। आप भूल रहे हैं कि जयंत का भी आप पर कोई नैतिक अधिकार है। मैं उस अधिकार को नहीं पहचानता। फिर तो बात ही खत्म हो गई। नहीं, बात खत्म नहीं हुई, अभी कहने को बहुत कुछ बाकी है। कह लीजिए। कहूँगा, लेकिन बाद में। बाद में कब? जब मैं हालात पर पूरी तरह से सोच विचार कर चुका होऊंगा। ऐसा कब होगा? पाँच बजे। पाँच बजे फिर बात करेंगे। पाँच बजे सब लोग फिर ड्राइंग रूम में जमा थे। इस बार वहाँ घर का कर्ता जयंत निगम भी था और हाउसकीपर शांता भी थी, जो कि सबसे दूर वहाँ के किचन की ओर के दरवाजे की औनी पौनी ओट लिए खड़ी थी। जगत अंकल माधव निगम तब वहाँ नहीं था। पाँच बजने से थोड़ी ही देर पहले वो वहाँ से ये कहकर रुखसत हुआ था कि ज़रूरी काम से कहीं जा रहा था। वैसे असल वजह ये हो सकती थी कि वो उस पाँच बजे वाली मीटिंग में शरीक नहीं होना चाहता था। बिग ब्रदर के साथ एक छत के नीचे रहना उसे भारी जो पड़ता था। नितिन सिक्का भी वहाँ नहीं था। एकाएक वो सिर के भारीपन की शिकायत करने लगा था तो शांता ने उसे डिस्प्रिन की एक गोली खिलाई थी और ऊपर स्टडी में जाकर आराम करने की, झपकी मारने की राय दी थी। मैं कुछ कहने जा रहा हूँ, बिग ब्रदर संजीदा लहजे से बोला, जो मेरी दरख्वास्त है कि सब लोग गौर से सुने। मेरी बात जयंत की नौकरी छूट जाने से पैदा हुई उसकी हालिया दुश्वारी से ताल्लुक़ रखती है।
मैं चाहती हूँ, रचना तनिक तीखे स्वर में बोली, कि उस कथित दुश्वारी की बाबत मेरे बच्चे अपने बाप की जुबानी सुने। कोई फ़र्क नहीं पड़ता। इस वक्त मुद्दा यह है कि जिन बच्चों के भविष्य की दुहाई देकर तुमने मेरे से माली इमदाद की अपील की, वो बात अहम है, ना कि ये कि वो किसने किसकी जुबानी सुनी। अहम बात वो है जो मैं बताना चाहता हूँ कि जो अपील मेरे से हुई है, क्यों मैं उसे स्वीकार नहीं कर सकता। वजह मामूली है। मैं नहीं समझता कि मेरा भाई मेरी मदद डिजर्व करता है। जयंत हमेशा से एक कमज़ोर बेचारगी के हवाले शख्स है, जिसमें विषम परिस्थितियों का मुकाबला जूझ कर करने का मादा न है, न कभी था। इन्हीं बातों की वजह से मैं जयंत को उसकी ज़िंदगी के हर मुहाम पर फेल मानता हूँ। ऐसा कहते मेरे मन को दुख पहुँचता है, लेकिन कहना ज़रूरी है, क्योंकि ये सच है, कड़वा सच है। जयंत वो शख्स है जो अपनी मामूली नौकरी को बरकरार न रख सका, जो नौकरी के दौरान परिवार के भविष्य की सुरक्षा के लिए कुछ न कर सका। अब वो एक बुज़दिल शख्स की तरह अपनी दुश्वारी दूसरे को, मेरे को पास ऑन करना चाहता है और ऐसा कर लेने में अपने कर्तव्य की इतिश्री समझता है। समझता है कि उसके बच्चों को पालना मेरा काम है। फिर गौरतलब बात यह है कि अपना अपना ये काम भी वो खुद नहीं करता, बच्चों की माँ को आगे कर देता है। ऐसे कमज़ोर लाचार शख्स के लिए मेरे मन में कोई हमदर्दी नहीं है। जेठ जी, रचना गुस्से से बोली, आपको मेरे पति के खिलाफ इतना कुछ कहने का कोई अधिकार नहीं। कहने दो, जयंत दबे स्वर में बोला, मैं ही कबूल कर लेता हूँ कि मैं अपनी ज़िंदगी में फेल हूँ। मैं ना एक जिम्मेदार पति बन सका और ना एक जिम्मेदार पिता बन सका। इसके बाद मेरे कहने को कुछ बाकी नहीं बचता, सोमेश बोला, सिवाय इसके कि अपने भाई के बच्चों को भी उस जैसा नाकारा बेचारा देखने का मेरा कोई इरादा नहीं, मुफ्त खोरा देखने का तो कतई कोई इरादा नहीं। मैं अपने भाई को कोई माली इमदाद दूंगा तो उसका भी वही हर्ष होगा जो उसकी अपनी कमाई का होता चला आया है। माली इमदाद यकीनन गैर जिम्मेदाराना फिजूल खर्ची के हवाले जाएगी। माले मुफ्त दिले बेरहम वाली कहावत को चरितार्थ करेगी। लिहाजा मुझे माली इमदाद से इनकार तो है ही, मैंने अपनी वसीयत भी तब्दील करने का फैसला किया है। उसने जेब से एक फुल स्केप कागज़ निकाला और उसे खोलकर सबके सामने लहराया। ये मेरी नई वसीयत का ड्राफ्ट है जिसे मेरा वकील कानूनी शक्ल देगा और रजिस्टर करा लेगा। मुंबई लौटते ही सबसे पहला काम मैं यही करूँगा। मेरी मूल वसीयत का प्रमुख बेनिफिशरी मेरा भाई जयंत निगम है और एक छोटे लेवल पर मेरा कंपेनियन नितिन सिक्का है, जिसके लिए प्रावधान है कि जब तक वो जिंदा रहे उसे पाँच लाख रुपया सालाना मिलता रहे। अपनी इस नई वसीयत में उसने हाथ में थमा कागज़ फिर सबके सामने लहराया। मैंने अपनी सारी चल और अचल संपत्ति धर्मार्थ संस्थानों के सुपुर्द करने का फैसला किया है।
गैरों पे करम? शांता के मुंह से तिरस्कारपूर्ण भाव से निकला, अपनों पे सितम। शांता, रचना गुस्से से बोली। शांता के होठ मिचे। सबको लगा कि वो कोई सख्त बात कहने जा रही थी, लेकिन उसके जबड़े कसे रहे। बौरा गई है कमबख्त, नहीं जानती कब क्या कहना है, किसके सामने कहना है या नहीं कहना है। कुछ गलत तो नहीं कहा उसने? अंकिता बोली। अंकल जब भाई को ठेंगा दिखाकर अपना सब कुछ चैरिटी के हवाले करना चाहते हैं तो कुछ गलत तो नहीं कहा। कहते हैं blood is thicker than water, लेकिन यहाँ तो खून ही पानी है। जिंदगी भर किसी मंगते के कटोरे में काला पैसा ना डाला होगा, अब धार्मिकता जाग उठी, सब कुछ चैरिटी के हवाले। वाह! जिस दौलत को ये चैरिटी के हवाले करना चाहते हैं, शांता पूर्वता उग्र भाव से बोली, ये भूल रहे हैं कि उस पर साहब का भी हक है। कैसे ये सब कुछ चैरिटी के हवाले कर सकते हैं और साहब के घर में बैठकर साहब के मुंह पर ऐसा बोल सकते हैं? क्या इस दुनिया में इंसाफ नाम की कोई चीज़ बाकी नहीं बची? शांता, रचना बोली, बक बक बंद कर। जेठ जी, इसकी तरफ से मैं माफ़ी मांगती हूँ। कोई ज़रूरत नहीं, सोमेश बोला। जब परिवार की इसके कहे में हामी है तो कोई ज़रूरत नहीं। ऐसी बात नहीं है जेठ जी। क्यों नहीं है? अभी सुना नहीं अंकिता क्या बोली? लेकिन जब परिवार के मन में मेरे लिए कोई इज्जत नहीं तो उनके नौकर के मन में कैसे होगी इज्जत? अंकिता भड़के स्वर में बोली। आप मेरे पिता के सामने बैठे उनकी मिट्टी झाड़ रहे हैं, उन्हें ह्यूमिलेट कर रहे हैं, बिलिटल कर रहे हैं और खुद इज्जत चाहते हैं। अंकिता, खबरदार, जयंत बोला, तुम्हें इनसे यूं बोलने का कोई अख्तियार नहीं। माफ़ी मांगो फौरन, इसे मत टोको। सोमेश धीरज से बोला, जो कहती है कहने दो, मुझे मालूम होना चाहिए मेरी भतीजी के मन में मेरे लिए क्या है। बोल बेटा, जी भर के बोल, मैं सुन रहा हूँ। मैं नहीं सुन सकता, जयंत बोला, मैं जाता हूँ। लड़खड़ाते कदमों से चलता जयंत वहां से बाहर निकल गया। तो सुन ही लीजिए, पीछे अंकिता बोली, आप बदमिजाज, बद दिमाग, दौलत के अहंकार के मारे शख्स हैं। आप ऐसी दौलत को अपना बनाए बैठे हैं जो आपको खामखा हासिल हुई, नाजायज़ हासिल हुई, लेकिन समझते हैं कि खुदा की रजा से इसलिए आपको मिली क्योंकि आप आम लोगों से जुदा हैं, आप में मोती टके हैं। आपको दौलत मिली क्योंकि आप ही इसके काबिल थे, बाकी सब नश्वर प्राणी आपके सामने हेश थे। आप काबिल थे इसलिए खास आपको दौलत के शिराजे से नवाजा गया। मेरा पिता नाकाबिल था इसलिए उसे इस इज्जत अफजाई के काबिल न समझा गया। पता नहीं दादाजी गुमराह थे या गुमराह किए गए थे, जो उन्होंने सब कुछ आपके हवाले कर देने की नाइंसाफ़ी की, जो उन्होंने समझा कि आप छोटे भाई का वैसा ही ख्याल रखेंगे जैसा बतौर बाप वो रखते थे। क्यों उन्होंने ये सोच लिया कि उनके बाद छोटे भाई का भविष्य बड़े भाई के हाथों में सुरक्षित था?
ये पट्टी तुझे तेरे पिता ने पढ़ाई? डैडी ने इस बाबत कभी कुछ नहीं कहा। तो कैसे जाना? माधव अंकल से जाना, उनसे जाना कि दादाजी की मुकम्मल दौलत पर आपका कोई नैतिक अधिकार नहीं बनता था। जो पैसा मेरे डैडी का भी है उसे आप अपनी मर्जी से चैरिटी पर नहीं लुटा सकते। माधव, वो बेवड़ा, तो उसकी बातों में आई। माधव अंकल में बहुत नुक्स हैं, लेकिन आपसे फिर भी कहीं बेहतर हैं। माधव अंकल के सीने में दिल है, आपकी तरह बर्फ का टुकड़ा नहीं। माधव अंकल आपकी तरह अहंकार के मारे नहीं, होलियर धंधा एटीट्यूड वाले नहीं। उनका इन और आउट एक है, आपकी तरह पाखंड नहीं करते। उनकी जिंदगी खुली किताब है, आपके आगे पर्दे ही पर्दे हैं। क्या खूबी है आप में? दौलत की बैसाखी हटा दी जाए तो पीछे रिक्शा पुलर जितनी औकात नहीं बचती। अंकिता, रचना कलपती सी बोली, भगवान के लिए चुप हो जा। आज नहीं, आज खुद अंकल ने मुझे अभयदान दिया है। हाँ, सोमेश बोला, बोलने दो इसे। कह जो कहना है अंकिता, इतना कह कि कुछ कहने को बाकी ना बचे। आप डैडी को जिंदगी में नाकाम बताते हैं, अंकिता दृढ़ता से बोली। फेलियर बताते हैं। आपने कौन से तीर मारे हैं? डैडी एक परिवार के कर्ता हैं, पांच जहीन बच्चों के पिता हैं, हमारी खुशी में अपनी खुशी मानते हैं। आप तो ऐसे जज्बात से कोरे हैं। डैडी एक जिम्मेदार पिता हैं, जिन्होंने अपने परिवार को पालने के लिए कभी अपनी खुद की ज़रूरियात को आड़े न आने दिया, कभी एक पैसा अपनी खुदगर्जी पर सर्फ न किया। एक परिवार के जिम्मेदार कर्ता को आप नाकाम कहते हैं? अगर डैडी नाकाम है तो कामयाबी क्या होती है? दौलत को ओढ़ने बिछाने के अलावा आपने क्या किया है ज़िंदगी में जो मेरे पिता न कर सके? लेकिन आपकी निगाह में मेरा पिता हकारत के काबिल है और आप कमाल के हैं। पैसा आपके सौ ऐप ढकता है। अगर वे ओट मेरे पिता को हासिल नहीं तो इसमें उनका क्या कसूर है? आप में एक ही खूबी है कि आप मेरे पिता से पहले इस जहान में आए। मेरे पिता अपने जन्म से पंद्रह साल पहले पैदा हुए होते तो आपकी जगह वो होते और उनकी जगह आप होते। तब आपको मालूम पड़ता आटे दाल का भाव। तो इलेक्शन लड़, नेता बनने के तमाम गुण तेरे में हैं। इतना टैलेंट वेस्ट नहीं जाना चाहिए। फायर ब्रांड नेता बड़ी आसानी से बन जाएगी। आप मेरी खिल्ली उड़ा रहे हैं तो मैं हकीकत बयान करता हूँ। क्या ये सच नहीं है कि दौलत की वजह से ही इस घर में मुझे बर्दाश्त किया जाता है? सच है, दौलत वजह न हो तो कौन ये सजा भुगतने को तैयार होगा? मैं तेरी साफ गोई की दाद देता हूँ। आप ही ने पैसे को भगवान बनाया हुआ है, एकाएक सोनाली बोली। आप ही ने दौलत को कोड़ा बनाया हुआ है, जिसे आप जब चाहें हमारे पर फटकार देते हैं, हमेशा ऐंठे रहते हैं। शालीनता आपको छूकर नहीं गई। आप हर किसी में नुक्स निकालते हैं और खुश होते हैं। दौलतमंद न होते तो हमारे से यूं पेश आने की आपकी मजाल न होती। अंकल जी, आपकी सारी औकात दौलत के आसरे है। कहिए कि मैंने गलत कहा।
सोमेश खामोश रहा। इसके विपरीत माधव अंकल को देखिए, जो आपके मुकाबले में सर्वदा साधनहीन है, लेकिन हम सबको पसंद है। उनका आना हमारे लिए खुशी की बात है। आपका आना सजा है। आप भी चाहें तो सजा को खुशी में तब्दील कर सकते हैं, लेकिन आप ऐसा नहीं करेंगे। दौलत की ऐंठ आपको ऐसा नहीं करने देगी। आप अंकल माधव जैसे बन जाएंगे तो हमें तुच्छता से कैसे देख पाएंगे? बहन वाली ही जुबान बोलती है तू भी। तुषार, तूने भी कुछ कहना होगा। जो मैंने कहना था वो भी बहनें कह चुकी, तुषार संजीदगी से बोला। फिर भी आप मौका दे रहे हैं तो कहता हूँ अंकल, जिस दौलत का आपको इतना गुरूर है वो आपने खुद कमाई होती तो बात जुदा होती, तो आपको उसे कैसे भी सर्व करने का पूरा अख्तियार होता और तब हमारा या किसी का नुक्ता चीनी का मुंह न बनता। लेकिन दौलत आपने न कमाई, वो आपको विरासत में मिली, उसके लिए आपको कोई जामारी न करनी पड़ी। यूं ही पका फल झोली में आ गिरा। आप उस दौलत का सुख नहीं पा रहे, सिर्फ उसकी रखवाली कर रहे हैं अगले वारिस के लिए। लिहाजा आपको उसे चैरिटी के हवाले कर देने का कोई अधिकार नहीं। दादाजी की ये मंशा होती तो वो खुद ही दौलत को चैरिटी के हवाले कर गए होते। दूसरे, ये बात साफ होनी चाहिए कि हम आपकी दौलत पर घात लगाए नहीं बैठे हुए। हमारे पिता ने हमें संतोष का सबक सिखाया है। हम सब संतोषी जीव हैं और अपने हाल पर खुश हैं, लेकिन आप दौलत का लबादा ओढ़े होने के बावजूद अपने हाल पर खुश दिखाई नहीं देते। आप दौलत के मालिक नहीं, उसके गुलाम बने हुए हैं। रईसी की शान पैसा खर्चने में होती है, उस पर कुंडली मारकर बैठ जाने में नहीं। अब आप कहते हैं कि आप अपनी दौलत चैरिटी के हवाले कर देंगे। क्यों कहते हैं? क्योंकि ऐसा कहकर आप डैडी को मुंह चिढ़ाना चाहते हैं। आप इसे कुछ भी कहें अंकल, मैं तो ना इंसाफी ही कहूँगा। मैंने तो तुझे बच्चा समझा था तुषार, तू तो बड़ों से भी दो हाथ आगे है। नाहक इतना बोल गया। रचना बोली, इसकी हरकत पर मैं शर्मिंदा हूँ। बस, सोमेश का मिजाज एकदम बदला। अब इस घर में मौजूद रहना मेरे लिए दुर्भर है। मेरे कंपेनियन को बोलो कि मेरा सामान वापस पैक करे और स्टेशन जाने के लिए टैक्सी का इंतज़ाम करे। मैं फ़ौरन यहाँ से जाना चाहता हूँ। मेरे ख्याल से आपके कंपेनियन ने आपका सामान अभी खोला ही नहीं है। वो है कहाँ? कर क्या रहा है? झपकी मार रहा है। उठाओ उसे। वो तो मैं शांता को बोलती हूँ कि करे, लेकिन जेठ जी, इस वक्त आपको सूट करने वाली किसी ट्रेन का वक्त नहीं है। कोई बात नहीं, मैं प्लेटफॉर्म पर वेट कर दूंगा। नाहक परेशान होंगे। प्लेटफॉर्म इस काबिल नहीं और छोटा स्टेशन होने की वजह से आपके काबिल वहाँ कोई वेटिंग रूम भी नहीं। मैं होटल में जा सकता हूँ। जा सकते हैं, लेकिन कल्याण में आपके काबिल कोई होटल नहीं है। आप मेरा कहना मानिए, जाना ही है तो दो घंटे बाद जाइएगा, जबकि आपकी गाड़ी का टाइम होगा।
सोमेश ने उस बात पर विचार किया। ठीक है, फिर बोला, मैं ऊपर रूफ गार्डन में जाकर बैठता हूँ, वहाँ मुझे कोई डिस्टर्ब न करे। ठीक है। सोमेश उठा और लंबे डग भरता वहाँ से रुखसत हो गया। पीछे कितनी ही देर टेंशन का माहौल बना रहा। तौबा। फिर रचना असहाय भाव से बोली, कैसा बात का पतंगड़ बनाया तुम लोगों ने? हमने न बनाया, अंकिता विरोधपूर्ण स्वर में बोली। अंकल ने हमें मजबूर किया मुंह खोलने के लिए। सोनाली बोली, कैसे तुच्छता से पेश आ रहे थे हमसे, जैसे उनके मुकाबले में हम कीड़े मकोड़े थे। हमारी कोई औकात ही नहीं थी, कोई हैसियत ही नहीं थी, कोई हस्ती ही नहीं थी। और तू? रचना तुषार की ओर घूमी, तू इतना बढ़ बढ़ के बोलना कब को सीख गया? वक्त की जरूरत सब सिखा देती है, तुषार बोला। देखो तो कैसा बुजुर्गों की तरह बोल रहा है। छोटा हूं ना, बुजुर्ग होता तो गोली मार देता। शट अप। इतनी तौहीन कोई बर्दाश्त कर सकता है? I said shut up. Tushar ने होठ भींच लिए। जा, अपने डैडी को देख कहाँ है। लेकिन तभी जयंत खुद ही वहां पहुंच गया। उसने सोमेश को वहां से गैर हाजिर पाया तो उसकी भवें उठी। ऊपर गार्डन में है, रचना बोली। बिना डिस्टर्बेंस के रेस्ट करना चाहते हैं। हिदायत देकर गए हैं कि कोई उनके पास न फटके। ओह, आज ही वापस लौट जाना चाहते हैं। आज ही? वो तो अभी ही जिद कर रहे थे। हुआ क्या? अपने बच्चों से पूछो। जयंत ने सोनाली की ओर देखा। सोनाली ने बड़े धीरज के साथ तमाम किस्सा बयान किया। ये तो बुरा हुआ। वो खामोश हुआ तो जयंत चिंतित भाव से बोला, अब हुआ तो हुआ। सोनाली भुनभुनाई। तभी नितिन सिक्का वहां पहुंचा। सर कहाँ गए? उसने सवाल किया। ऊपर गार्डन में हैं, रचना बोली। हिदायत दे के गए हैं कि कोई उन्हें डिस्टर्ब ना करे। कोई में मैं शामिल नहीं, ये तुम जानो। नितिन सिक्का हिचकिचाया। यहीं बैठो, मैं सबके लिए चाय का प्रबंध करती हूँ। सिक्का ने सहमति में सिर हिलाया और फिर परिवार से परे खुली खिड़की के करीब की एक कुर्सी पर बैठ गया। कुछ समय खामोशी से गुजरा। शांता चाय की ट्रे उठाए वहां पहुंची और ट्रे को डाइनिंग टेबल पर रखकर सबके लिए चाय बनाने लगी। तभी वातावरण में एक ठाए की आवाज गूंजी। ये कैसी आवाज थी? जयंत घबराकर बोला। गोली चलने जैसी आवाज थी, तुषार बोला। गोली? हे भगवान, कहाँ से आई? कहीं बाहर से, रचना बोली। ऊपर से, सोनाली बोली। ऊपर से? सिक्का झपट कर अपने पैरों पर खड़ा हुआ। ओ गॉड! तत्काल वो हॉल से ऊपर को जाती सीढ़ियों की ओर लपका। पीछे कुछ क्षण स्तब्धता रही, फिर सब लोग उसके पीछे लपके।
ऊपर सीढ़ियां एक लंबे गलियारे में ख़त्म होती थी, जिसके परले सिरे पर एक बड़ा कमरा था। उससे पहले दिवंगत शिव प्रसाद निगम की स्टडी थी और उसके साथ सटा एक स्टोर रूम था, जिसकी चारों दीवारों पर पुस्तकों, फाइलों, पुरानी मैगजीनों और अखबारों की कतरनों से भरे रैक थे। वो कमरा स्टोर की तरह भी इस्तेमाल होता जान पड़ता था, क्योंकि वहाँ रसद की एक बोरी, एक कनस्तर और कुकिंग गैस के दो सिलेंडर पड़े थे। सिलेंडर के पास कुछ बोतलें और डिब्बे पड़े थे। गलियारे के मिडल में एक दरवाज़ा था, जो कि बाहर उस विशाल टेरेस पर खुलता था, जो कि रूफ गार्डन था। दरवाजे के ऊपर छत की पूरी लंबाई में एक कैनवस का सायबान था, जिसके नीचे कुछ कुर्सियां मेजें पड़ी थी। एक कुर्सी सायबान से पड़े गार्डन के बीच रखी हुई थी, जिस पर सोमेश निगम का निश्चेत शरीर पड़ा था। उसका सिर पीछे को ढलका हुआ था और बड़ी अस्वाभाविक मुद्रा में कुर्सी की पीठ पर टिका हुआ था। उसकी टांगें सामने को फैली हुई थी, आंखें खुली थी, लेकिन जीवन ज्योति रहित थी। उसका चश्मा नाक पर आगे को फुंगी पर सरका हुआ था। उसकी दाईं कनपट्टी में छेद था, जिसमें से रिश्ता खून जमता जान पड़ता था। उसकी दाईं बाह कुर्सी की बाह पर से नीचे लटकी हुई थी और लटके हाथ के करीब घास पर एक गन पड़ी दिखाई दे रही थी, जिस पर सबसे पहले अंकिता की निगाह पड़ी। न सिर्फ निगाह पड़ी, उसने गन को साफ पहचाना, फौरन पहचाना। वो तनिक आगे गन के करीब सरक आई। उसने अपने दुपट्टे का एक पल्ला खींचा तो वो नीचे जमीन पर लटकने लगा। उसने पल्ले को जरा एडजस्ट किया तो गन उसके नीचे आ गई और निगाहों से ओझल हो गई। खुदकुशी कर ली, सोनाली के मुंह से निकला। अरे पहले तस्दीक तो हो, जयंत सस्पेंस भरे स्वर में बोला। कि कि खत्म है? कनपट्टी में गोली लगी, भेजे में घुस गई। फिर भी कैसे हो तस्दीक? डॉक्टर को बुलाओ, पाटिल इस वक्त घर पर होगा, फोन करो। तुषार मोबाइल निकालकर फोन लगाने लगा। और तू? जयंत अंकिता से बोला, जरा परे हट। क क्या? अंकिता व्याकुल भाव से बोली, परे हट भाई। क क्यों? मुझे जमीन पर कुछ पड़ा दिखाई दिया था, वो तेरी दुपट्टे की ओट में आ गया है। मजबूरन अंकिता परे हटी और गन नुमाया हुई। सब लोग परे हटो, जयंत ने आदेश दिया, कोई किसी चीज को न छुए। सब लोग पहले ही परे थे और परे सरक गए। जयंत घुटनों के बल गन के करीब बैठ गया। उसने सिर झुकाकर गन की नाल को सूंघा। इसी से गोली चली, वो बोला, नाल से जले बारूद की गंध अभी आ रही है। क्यों कर ली खुदकुशी? सोनाली फिर बोली। खुदकुशी? और क्या, सब लोग तो नीचे थे, ऊपर तो कोई भी नहीं था। ये थे, शांता ने सिक्का की तरफ इशारा किया, स्टडी में। मैं स्टडी में था, सिक्का बोला, लेकिन वहां दीवान पर सोया पड़ा था। शांता ने मुझे एक गोली खिलाई थी, जिसकी वजह से शायद मेरी झपकी नींद में बदल गई थी।
इनके ऊपर होने के कोई मायने नहीं, रचना बोली। जिस वक्त गोली चली थी उस वक्त ये नीचे ड्राइंग रूम में हमारे साथ थे। तुम? जयंत बोला। नींद से जागे कैसे थे? मेरे को नहीं मालूम, सिक्का बोला। कोई खास वजह नहीं थी, नींद खुल गई। मैंने अपने आप को हल्का महसूस किया। मैं उठा और नीचे आ गया। बाहर गार्डन में न झांका? ना, ऐसी कोई वजह ही नहीं थी। मैं तो स्टडी से निकलकर गलियारे में आया और सीढ़ियाँ उतरकर नीचे चला गया। तब गार्डन में सोमेश जी थे, मुझे खबर नहीं थी, ना हो सकती थी। ठीक, खुदकुशी की कोई वजह सामने नहीं, सोनाली ने अपनी बात दोहराई। होगी तो ज़रूर कोई, जयंत बोला। मैंने इस गन को पहचाना है, ये दादाजी की रिवॉल्वर है जो स्टडी की राइटिंग टेबल के एक दराज में लावारिस पड़ी रहती थी। कैसे सोमेश को रिवॉल्वर की वहां मौजूदगी की खबर थी? होगी ही, जब खुदकुशी। खुदकुशी किस लिए? आत्मग्लानि, पछताने लगे होंगे अपने बुरे व्यवहार पर। वजह कोई भी हो खुदकुशी की, सिक्का बोला, लेकिन हो ये खुदकुशी ही सकती है। सब लोग तो नीचे थे, ऊपर तो कोई भी नहीं था। वजह आत्मग्लानि? कोई और वजह भी हो सकती है, शायद आगे सामने आए। तभी डॉक्टर वहां पहुंचा। डॉक्टर अभिलाष पाटिल उन लोगों का पड़ोसी था और इस नाते उसका जयंत के घर में अक्सर आना जाना लगा रहता था। वो अधेड़ा अवस्था की ओर अग्रसर व्यक्ति था जो कि जासूसी उपन्यासों का बहुत शौकीन था। बिना वक्त जाया किए उसने निश्चय शरीर का मुआयना किया। He is dead, फिर बोला। सन्नाटा पहले से था और गहरा गया। पुलिस को खबर करना होगा। लेकिन जयंत बोला, जब आत्महत्या, फिर भी पुलिस को इत्तला करना ज़रूरी है, ऐसा ही नियम है। ओह, फिर ये कत्ल का केस भी हो सकता है। खामखा? मैंने ये नहीं कहा कि है, मैंने कहा है हो सकता है। नहीं हो सकता, ऊपर कोई नहीं था, सब नीचे थे। पुलिस को बोलना, अभी सबको नीचे भेजो और पुलिस को कॉल लगाने को किसी को बोलो। जयंत ने दोनों आदेश दिए। सब एक एक करके वहां से सरकने लगे। सब वापस नीचे पहुंचे। तभी माधव निगम वहां पहुंचा। तुम कहाँ थे? जयंत बोला। अपने एक काम से गया था ना। माधव तनिक हड़बड़ाया सा बोला। बोल के तो गया था, अभी लौटा। हूँ, यहाँ सब लोग टेंशन में क्यों हैं? क्या हुआ? सोमेश, क्या हुआ उसे? खत्म। अरे, खुद को शूट कर लिया? क्या बात है भाई? डॉक्टर पाटिल, जो कि माधव से बाखूबी वाकिफ था, बोला, नजूमी हो, ये तो किसी ने नहीं बोला कि मरने वाला कैसे मरा। फिर भी तुम्हें मालूम है कि उन्होंने खुद को शूट कर लिया। जहर खा लिया होने का ख्याल क्यों ना आया? छत से छलांग दी होने का ख्याल क्यों ना आया? वो वो क्या है, मैंने तो ऐसे ही बोल दिया था। खामखा खामखा ही तो मेरे को खाली गन का ख्याल आया। मैंने शूटिंग की बाबत बोल दिया, ठीक, लेकिन खुद को शूट कर लिया भी तो बोला। किसी ने शूट किया भी तो हो सकता था। खुदकुशी क्यों सूझी, कत्ल क्यों ना सूझा?
अब क्या बोलूं? ये मैं बताऊं? यार तुम तो पुलिस वालों की तरह जवाब तलबी कर रहे हो। डॉक्टर हंसा, तत्काल संजीदा हुआ। गन को कनपट्टी से लगाकर घोड़ा खींच देने की बहुत वारदात होती है आजकल। ये भी कौन बोला कि गोली कनपट्टी में लगी? डॉक्टर बोला, खुद को तो ऐसे ही गोली मारी जाती है, कोई ज़रूरी नहीं। गन की नाल को माथे से लगाया जा सकता है, ऐन दिल के ऊपर टिकाया जा सकता है, नाल को मुंह में घुसेड़ कर घोड़ा खींचा जा सकता है। अरे my dear, तुम तो बात का बतंगड़ बना रहे हो। अच्छा, मैं ऐसा कर रहा हूँ? अरे पूरे घर में कोई क्यों कर बिग ब्रदर को शूट करेगा? किसी की शामत आई होगी तभी ऐसा करेगा। हम्म, लेकिन कोई खुद को खत्म करना चाहे तो उसे घर में मौजूद लोगों की क्या परवाह होगी? कोई नाहक खुदकुशी नहीं करता। खुदकुशी का ख्याल एक सुखी, स्वस्थ, साधन संपन्न व्यक्ति को एकाएक नहीं आया हो सकता। ये कोई मानने लायक बात है कि अच्छा भला एक जगह बैठा वो उठा, यहाँ गार्डन में पहुंचा और वहाँ खुद को गोली मार ली। फिर भी मार ली तो पीछे कोई सुसाइड नोट छोड़ा होता। क्या पता छोड़ा हो? नहीं छोड़ा, शांता बोली। छोड़ा होता तो बेडरूम में होता, वहाँ नहीं है। लाश के करीब भी, जयंत दबे स्वर में बोला, ऐसा कोई नोट नहीं था। नहीं छोड़ा तो क्यों नहीं छोड़ा? क्या यही बात इस बात की तरफ इशारा नहीं कि ये खुदकुशी का केस है ही नहीं, कि ये सरासर कत्ल का केस है? कातिल आसमान से उतरा, सिक्का बोला। कहीं से भी उतरा, लेकिन अगर ये कत्ल का केस है तो किसी का कातिल होना लाजमी है। किसी ने बिग ब्रदर को शूट किया और यूं स्टेज सेट करने की कोशिश की जैसे उसने खुद अपने आप को गोली मारी हो। हो सकता है। बाय the way, doctor बोला, वारदात के वक्त तुम कहाँ थे? सबको मालूम है मैं कहाँ था, माधव बोला। पाँच बजे से पहले अपने किसी काम से मैं यहाँ से निकला था और अभी वापस लौटा हूँ। आई सी, किस काम से? जयंत उत्सुक भाव से बोला। ये तो ना तुमने पहले बताया ना अब बता रहे हो। अब बता रहा हूँ ना, मैंने स्टेशन पर किसी वाकिफ कार को रिसीव करना था। किया? नहीं, तभी तो जल्दी लौट आया। ट्रेन चार घंटे लेट है, दोबारा जाऊंगा। हम्म, किसको रिसीव करना था? डॉक्टर बोला। वाकिफ कार बोला ना? माधव तनिक झुंझलाया। नाम बोलो। कमल प्राणजपे। ट्रेन टाइम पर आई होती, वाकिफ कार मिला होता तो क्या करते? अरे भाई, तुम डॉक्टर हो या जासूस या पुलिस ऑफिसर? मामूली सवाल है, जवाब दो। उससे बातचीत करता, लोकाचार निभाता और फिर अगले रोज मिलने का करार करके लौट आता।
वो कमल परांजपे यहाँ का रहने वाला है? नहीं। यहाँ ठहरने आएगा? नहीं, आगे मुंबई जाएगा। मेरे से मुलाकात के लिए यहाँ ओवरनाइट स्टे का प्रोग्राम है उसका। आई सी। तो जयंत बोला, चार घंटे बाद फिर स्टेशन पहुंचोगे? हाँ, माधव बोला। मैं साथ चलूं तो कोई ऐतराज? तुम तुम क्या करोगे साथ चल के? तुम्हारे वाकिफकार के, खास वाकिफकार के दर्शन पाने का सौभाग्य प्राप्त करूंगा। खामखा तुम्हें ऐतराज है मेरे साथ चलने से? नहीं, काहे को होगा? तो वो उस ट्रेन पर न हुआ तो? ऐसा भी हो सकता है। मैंने एक संभावना व्यक्त की है। जब तुम कह रहे हो, कह रहा हूँ, फिर भी वो उस ट्रेन पर न हुआ तो? इस बात का जवाब मैं नौबत आने पर दूंगा। वो नौबत नहीं आएगी। मैं तुम्हें साथ नहीं ले चल सकता। जिद करोगे तो मैं ही नहीं जाऊंगा। कमाल है, वाकिफकार को रिसीव नहीं करोगे? नहीं करूंगा, बाद में माफी मांग लूंगा। लगता है वाकिफकार कमल नहीं, कमला है। क्या कोई औरत है? औरत? माशूक? ओ शट अप, तुम्हारा व्यवहार मेरी समझ से बाहर है। इधर भी यही हाल है। तुम्हारे साथ चलने की फरमाइश मेरी भी समझ से बाहर है। क्यों यहाँ सबको जासूसियाँ सूझ रही हैं? बहरहाल मैं तुम्हें स्टेशन साथ नहीं ले जाने वाला, एंड that's final. ठीक है भाई, मुझे अपनी जाति मामलात में दखल मंजूर नहीं। अरे भाई बोला ना, ठीक है। हाँ बोला तो सही। अब ये बोलो लौटे कब? अभी पाँच मिनट पहले। सीधे यहाँ आए, और कहाँ जाता? सवाल मैंने किया है। हाँ सीधा यहाँ आया। यहाँ से निकलकर स्टेशन गए। वहाँ ट्रेन की खबर लगी कि चार घंटे लेट थी, तो दोबारा वापस जाने के लिए लौटकर यहाँ आ गए। हाँ, जहाँ की तुम्हारी गैर हाजिरी में एक खून होकर हटा है। खुदकुशी, जहाँ की एक खून होके हटा है। अगर ये खून है तो किसने किया? कोई आसमान से तो ना उतरा। जाहिर है कि यहाँ मौजूद लोगों में से ही किसी ने किया, जिनमें कि तुम भी शामिल हो। बदकिस्मती से, लेकिन मैंने खून से हाथ नहीं रंगे। मेरे से बेहतर इस बात को कौन जानता है? जयंत, तुम अपने ही परिवार की तरफ शक की उंगली उठा रहे हो। इस बात को हवा दे रहे हो कि कातिल तुम्हारी फैमिली में से कोई हो सकता है। तुम भी मेरी फैमिली हो, लेकिन मैं कत्ल के वक्त यहाँ नहीं था। कत्ल या खुदकुशी, जो कुछ भी हुआ मेरी गैर हाजिरी में हुआ। हम्म, अब सवाल ये है कि किसने किया? सब तो यहाँ नीचे मौजूद थे। तुम्हें क्या पता? तुम तो यहाँ नहीं थे। मेरा मतलब है मैं सबको यहाँ मौजूद छोड़कर गया था।
तुम्हारे पीछे वारदात कहाँ हुई तुम्हें नहीं मालूम। हाँ, ये तो नहीं मालूम कहाँ हुई। तुम्हारा क्या ख्याल है? ऊपर गार्डन में। कमाल है, कैसे जाना? वहीं तन्हाई होती है खुदकुशी के काबिल। तुम खुदकुशी खुदकुशी भजे जा रहे हो, जबकि मेरा जोर कत्ल पर है। मेरा भी, डॉक्टर बोला। साबित कर सकते हो? कर सकता हूँ, पुलिस के सामने करूँगा, अगरचे कि उन्हें खुद कुछ न सूझा। ज़रूर सूझेगा, डॉक्टर बोला। तुम्हें सूझा, मुझे सूझा, तो उन्हें क्यों ना सूझेगा? उनको तो ऐसे मामलात को जांचने समझने की ट्रेनिंग होती है। एग्जैक्टली, इसको कत्ल का केस बताकर मैं अपनी फैमिली को शक के दायरे में ला रहा हूँ, लेकिन मुझे यकीन है कि हम में से कोई कातिल न है, न हो सकता है। फिर तो सिक्का बोला, कातिल आसमान से ही उतरा, कहीं से तो उतरा। ये कत्ल का केस है तो कोई तो कातिल है। तभी पुलिस वहां पहुंची।
तो यह थी अब तक की कहानी। आगे की कहानी जानने के लिए बने रहें मेरे साथ और हाँ, मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। DHANYAWAD।